नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसे कि आप जानते हैं आईफोन 16 लॉन्च हुआ है कल रात को। तो लॉन्च होने के बाद ही एप्पल का शेयर वन परसेंट नीचे आ चुका है। तो <laughs> शायद एक ही टाइप का फ़ोन बनाता है ये लोग, इसके लिए आया होगा। I don't know the reason but पहले भी हुआ है कि एप्पल का जब जब भी लॉन्च इवेंट था तब उस वक्त एप्पल का शेयर काफ़ी वोलेटाइल रहता है। नेक्स्ट खबर में चलता है Hindustan Unilever share leads hits life time high jumps three percent. तो एफएमसीजी स्टॉक्स कल के दिन में काफी भागे थे, इंडेक्स ही दो परसेंट से ऊपर भागा था और एचयूएल शेयर जो एफएमसीजी का जायंट है उसने थ्री परसेंट से ऊपर जंप किया है। इसका रीजन है कि इन लोगों का जो कंपनी है क्वालिटी वॉल्स आइसक्रीम, तो उनका एक सेपरेट डिवीजन बनाने का सोच रहा है ये लोग। तो that is a positive news के कंपनी का डीमर्जर हो सकता है, that is on the scope. तो इसी को लेके एचयूएल में काफी पॉजिटिव सेंटीमेंट था और शेयर थ्री परसेंट के ऊपर भाग चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं वॉल स्ट्रीट का यूएस में। तो यूएस का स्टॉक्स लगातार एक हफ्ता लास्ट वीक काफी नेगेटिव जाने के बाद due to the job data thing, और अभी तो नेक्स्ट इन लोग के प्रॉस्पेक्ट में है, प्रॉस्पेक्ट में है कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो रिपोर्ट है, सीपीआई रिपोर्ट, वो एक मेजर फैक्टर होने वाला है। तो उसी के कारण मार्केट थोड़ा रिकवर किया है जितना भी नेगेटिव गया था ड्यू टू प्रॉफिट बुकिंग। और इस हफ्ता कल के स्टार्टिंग में ऑन मंडे बाइंग हुआ है मार्केट में। तो टेस्ला और एनवीडिया जो कि काफ़ी ना हेवी वेट स्टॉक्स है दोनों ही, तो ओवर थ्री परसेंट से राइज राइज हुए, जो कि बेहतरीन चीज़ है। नेक्स्ट खबर में चलता है, no valuation dip is expected. तो कृष्णन वीआर बोल रहे हैं फ्रॉम मार्सेलस फर्म, बोल रहे हैं कि no valuation dip expected in mid and small cap stocks if they deliver on expected earnings growth. तो वैल्यूएशन तो ऑलरेडी बहुत ओवरस्ट्रेच हो चुके हैं मिड और स्मॉल कैप का। अगर अर्निंग्स एंड ग्रोथ सही रहे तो वैल्यूएशन डिप नहीं होगा। इनका एडवाइस है बेसिकली कि इंडेक्स में मत लगाओ पैसा, के बहुत सारे कंपनीज में मत लगाने के लिए, थोड़ा थोड़ा पर्टिकुलर कंपनीज फाइंड आउट करके निकालना है हम लोगों को कि कौन कौन सा कंपनीज अच्छा दिख रहा है, तो उन्हीं में इन्वेस्ट करने के लिए बोल रहा है। हालांकि ये खैर एप्लीकेबल नहीं है for mutual fund investors, this is only only for stock pickers. Next खबर में चलता है stockmarket. कल के दिन में लगातार तीन दिन से नेगेटिव जा रहा था, लेकिन कल Nifty फिफ्टी राइज हुआ है। हालांकि मिड और स्मॉल कैप काफी बुरी तरह डाउन थे। तो देख लेते हैं क्या हुआ है। यहाँ पे देखिए बैंकिंग सेक्टर और एफएमसीजी सेक्टर, जैसे हमने बताया था हिंदुस्तान यूनिलीवर, आईटीसी वगैरह काफी राइज किए थे। मिड कैप 0.28% और स्मॉल कैप इंडेक्स 0.65% पे लूज हुआ है। तो काफी, क्योंकि ओवरस्ट्रेच भी हो चुके थे काफी मिड और स्मॉल कैप, तो profit booking, periodically profit booking तो बनता है मिड और स्मॉल कैप्स में। इन्वेस्टर्स का भी नेक्स्ट फोकस है यूएस का इन्फ्लेशन नंबर पे, जो कि इन लोगों को बताएगा, हम लोगों को बताएगा कि कितना परसेंट rate cut हो सकता है। CPI index is due on Wednesday, तो कल का दिन में ड्यू है। Producer price index is due on Thursday. और यूएस का मॉनेटरी पॉलिसी निकलने वाला है 17 टू 18 ऑफ सितंबर, जो कि हम लोग को पता लगेगा 25 बीपीएस rate cut हो सकता है या फिर 50 बीपीएस rate cut. तो कुछ रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 69% चांसेस है कि 25 बीपीएस पॉइंट rate cut हो सकता है और ओनली 31% चांसेस है कि 50 बीपीएस rate cut हो सकता है ऑन द 17 18 सितंबर मीटिंग। तो अगर 25 बीपीएस पॉइंट्स भी हुआ तो कोई घबराने वाली चीज़ नहीं है, क्योंकि बाकी जो, जो फ्यूचर, क्यों, क्योंकि ये एक टाइम का rate cut नहीं हुआ, ये एक सीरीज ऑफ रेट कट्स आएगा। तो अगर 50 बीपीएस पॉइंट का rate cut आता है तो प्रॉब्ली नवंबर या दिसंबर after the US election, US election नवंबर में है, तो आफ्टर द यूएस इलेक्शन और भी rate cut आ सकता है, depending on whoever comes to the power. तो why did the Indian stockmarket rise today? Basically rise हुआ है सिलेक्ट हैवीवेट स्टॉक्स का, जो रिसेंटली करेक्शन हुआ था उनमें काफी बाइंग हुआ है। With medium to long term outlook for the Indian stockmarket remain strong, supported by sustained economic growth and the increasing influence of domestic investors. Investors are selectively picking quality stocks for the long terms. तो लॉन्ग टर्म्स में हैवीवेट स्टॉक्स ही हम लोग जानते हैं कि अच्छा, अ, अच्छा स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है अपने portfolio में और रिटर्न्स भी बना के देता है। तो बैंकिंग स्टॉक्स में ICICI bank, ITC, HUL, HDFC bank, Kotak Mahindra bank India as the top contributors of Nifty 50 index. तो Nifty को राइज करने का मेन कारण था एफएमसीजी और बैंकिंग स्टॉक्स। अभी मैंने portfolio के बारे में बात कर लेते हैं। मैक्सिमम portfolio नेगेटिव है क्योंकि mainly comprising of mid and small cap stocks and funds. तो आदित्य बिरला पीएसयू फिर से नेगेटिव है, ये तो आहिस्ता आहिस्ता नीचे आते आते कहीं देखिए करीबन एक टाइम पे 9000 के करीब था, 8000 प्लस था और यहाँ पर अभी 5700 पे आके रुका है। तो 0.71% नीचे आया है, 183 रुपीज़ का वन डे लॉस है। क्वांट मिड कैप फिर से नेगेटिव है, ये तो लगातार दिन ब दिन नेगेटिव जा रहा है, 0.28% एक साथ केवल 37% भी नहीं है अभी, 73 रुपीज़ का वन डे लॉस है, टोटल प्रॉफिट है 3400। यहीं पर मोतीलाल ओसवाल Nifty ये भी काफ़ी लॉस हुआ है compare to the small cap index. Small cap index 0.65% down होता, ये उससे ज़्यादा डाउन गया है। तो 188 रुपीज़ का वन डे लॉस है, टोटल प्रॉफिट है 6700। महिंद्रा मानुलाइफ स्मॉल कैप से ज़्यादा गिरा हुआ है कल, तो 0.85% डाउन है, 232 रुपीज़ का वन डे लॉस है, टोटल प्रॉफिट है 7200। मोतीलाल ओसवाल मिड कैप यहाँ पर 73% एक्सआर है, देखिए इसका 0.04% राइज हुआ है ये, तो ये बेटर है क्योंकि मिड कैप डाउन था, लेकिन इसका तो अलग ही कुछ चलता है, कॉन्ट्रारियन अप्रोच लेके चल रहा है कि जो भी दिन, अ, मार्केट इंडेक्स बेसिकली लॉस में जाता है तो ये प्रॉफिट देता है। तो हल्का जो भी हो, हल्का फुल्का जो भी एटलीस्ट प्रॉफिट में एंड, एंड हुआ है। तो 13 रुपीज़ का वन डे प्रॉफिट है, टोटल प्रॉफिट है 7700, that is very good. Quant infra लगातार नेगेटिव जा रहा है, तो आई हैव ऑलरेडी, मैं, मैं डिक्लेयर भी कर चुका हूँ अपने लास्ट वीडियो में कि मैं SIP बंद कर रहा हूँ फॉर एवरी क्वांट फंड्स। तो I I have already skipped the SIP for next month, तो I I wait for a couple of months, then I will probably cancel it if the quant funds doesn't rebound till then. तो एक सारा 31%, 0.15% नीचे आया कल, 50 रुपीज़ का लॉस है, 3400 का टोटल प्रॉफिट है। Bandhan small cap compare to the index ये अच्छा परफॉर्मेंस किया है, लेस देन द इंडेक्स गिरा है, तो टू फिफ्टी थ्री रुपीज़ का वन डे लॉस है, टोटल प्रॉफिट है twelve thousand five hundred. Quant small cap देखिए, ये बेहतरीन डाउन साइड प्रोडक्शन दिखा है, तो zero point two nine percent only गिरा है, जहाँ पर स्मॉल कैप इंडिया 0.65% गिरा था। लेकिन क्वांट हम लोग लेते नहीं है फॉर डाउन साइड प्रोडक्शन, तो डाउन साइड प्रोडक्शन के लिए why do we, we can put it in large caps and flexi cap funds, right. तो हम लोग स्मॉल कैप लेते हैं फॉर अल्फा जनरेशन, जो ये फंड अभी कर नहीं रहा है for the, for the time being. तो let's see when the quant AMC recovers. तो एक साल है 50% अभी 0.29% का वो डाउन गया, वन डे लॉस है टू हंड्रेड रुपीज़, टोटल प्रॉफिट है 13,000। टोटल का बात करते हैं आज का नेगेटिव रिटर्न्स दिया हुआ है, फु-, फि-, करीबन 1500 का लॉस हुआ है मेरा, 0.42% डाउन है। टोटल रिटर्न्स है 77,962, ये अपने ऑल टाइम हाई से पाँच छः हज़ार रुपये कम होके आ-, आया है अभी लगातार 2-3 दिन का नेगेटिव जान-, जाने के बाद। और करंट वैल्यू है three lakh fifty three thousand, एक्सआर है 50%। अभी कुछ कमेंट से लेंगे बिफोर मूविंग फॉरवर्ड। लालन यादव बोल रहा है कि, अ, ये कोई बेन-, बेनिफिट नहीं दे रहा है, ये Baroda PNB Paribas manufacturing fund, fund का ब-, लिए बता रहा है। तो 2 महीने हो गया इनका मैन्युफैक्चरिंग वाला, लेकिन मगर कोई भी फायदा नहीं दे रहा, क्या करें। तो अभी ये एक्सपेक्टेड है सर कि, अ, मैन्युफैक्चरिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर अभी फ़िलहाल ये सेक्टर अभी बूम में नहीं है, trending सेक्टर्स नहीं है। ये अगर रखना चाहते हैं आप लोग तो एटलीस्ट 10 साल के लिए रखिए, और ये शॉर्ट टर्म के लिए कोई बेनिफिट्स एक्सपेक्ट मत कीजिए इंफ्रास्ट्रक्चर और मैन्युफैक्चरिंग से। These are evergreen sectors for long term. Short term के लिए अगर कुछ लगाना है कहीं पर पैसा, कुछ भी, अ, शॉर्ट टर्म के लिए बेनिफिट्स निकालना है तो आप लोग IT में लगा सकते हैं, क्योंकि IT अभी बूम में जाएगा, जा, जा भी रहा है ऑलरेडी और जाएगा भी आफ्टर द rate cut, तो वहाँ पर आप लोग थोड़ी टाइम के लिए पैसा लगा सकते हैं। सेक्टर फंड्स ऐसा है कि आपको रोटेट करना है, ऐसा नहीं है एक ही सेक्टर में आप लोगों को बैठे रहना है। Like defence sector, right, defence sector में भी जो डिफेंस का दे दिया था दे दिया, ऑल-, ऑलरेडी रिटर्न्स दे दिया है डिफेंस, तो अभी हम लोग को मूव करना है वहाँ से, वहाँ से मूव करके और कहीं पर जाना है। Mid cap, small cap, large cap, ये सब आप लोग लंबे समय तक बै-, बैठे रहो, कोई दिक्कत नहीं, but sectoral funds we should rotate it. अच्छा, यूजर बोल रहा है will wait for your video, तो मेरा वीडियो आ चुका है जो क्वांट के लिए मैं बताया था, तो उस वहाँ पे डिटेल एनालिसिस किया हो क्वांट में, आप लोग नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं चैनल में कि क्वांट को आखिर हुआ क्या है और हम लोग को, मैं एटलीस्ट मेरा स्ट्रैटेजी क्या होने वाला है क्वांट को लेके। आशीष बोला six zero point six eight percent down है, तो एटलीस्ट मेरे से बेटर है भाई। उस दिन काफ़ी नेगेटिव गया था मार्केट, तो मेरा 1.04% डाउन चला गया था, और मैं लोगों से पूछा भी था आप लोग भी शेयर कीजिए आप लोग का कितना परसेंट डाउन गया अपना portfolio, तो आशीष बोल रहा है 0.68% डाउन है, तो <laughs> फिर भी ठीक है भाई। वीडियोस ऑन फैक्ट बोल रहे हैं माइक्रो कैप वाला स्मॉल केस लिया गया। हाँ, मैंने इन्फ-, इन्वेस्ट को इंफ्रास्ट्रक्चर बेच दिया है ऑलरेडी, तो उस वहाँ पर मैं आई विल बी पुटिंग, अभी तक लिया नहीं हूँ मैं, बस सब्सक्रिप्शन ले, लेके रखा हूँ, तो I will, I will be putting some money on the micro cap small case. मेरा टोटल अभी कॉर्पस जुगाड़ नहीं हुआ है, लेट्स सी जब, जब जुगाड़ होता है I will put some money on that.
स्मृति साथी बोल रहे हैं कि 1.16% डाउन हुआ है, ये तो काफ़ी डाउन हुआ है आपका। तो आप शेयर की कर सकते हैं कि कौन सा फंड ने सबसे आपको नेगेटिव रिटर्न्स दिया हुआ है, क्योंकि मेजरली आप तो पीएसयू और डिफेंस पिट रहा है, तो शायद अगर आपके पास कोई सेक्टरल फंड रहा होगा पीएसयू या डिफेंस का, तो वही शायद से मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा वही नी-, नीचे गया होगा आपके portfolio में। शान बोल रहा है मार्केट को, मंडे को मार्केट डाउन हो सकता है, डाउन हो सकता है नहीं भाई, भयानक डाउन हुआ भी था। तो कल एट, एटलीस्ट nifty ज़्यादा डाउन नहीं था, लेकिन मिड कैप और स्मॉल कैप काफ़ी भारी भरकम डाउन थे, काफ़ी पॉजिटिव प्रॉफिट बुकिंग हुए हैं और इसी के चक्कर में काफ़ी नेगेटिव भी गया है। तो मैं लिखा भी था 80% probability it will be down, but Nifty wasn't down, Nifty was has ended in in positive. अच्छा, अभी एक भाई का portfolio review कर लेते हैं, कृष्णा यादव है, इनका portfolio में Axis blue chip fund, Axis small cap fund, Parag Parikh flexi cap fund, Quant small cap fund, Motilal और मोतीलाल डिफेंस इंडेक्स फंड। तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंड्स हैं इनके पास और दो चार हज़ार, छः सात आठ नौ दस, टेन थाउजेंड का sip चल रहा है इनके पास, ठीक है। फाइव, फाइव फंड्स टेन के sip। तो एक हो गया blue dedicated large cap fund, एक है फ्लेक्सी कैप फंड। तो यहाँ पर आपका हंड्रेड परसेंट आपका लार्ज कैप में पैसा लगेगा, यहाँ पर आपका seventy five percent large cap में पैसा लगेगा। तो थोड़ा लार्ज कैप का एलोकेशन आपके portfolio में ज़्यादा दिख रहा है। एक्सिस स्मॉल कैप जो मेरे पसंद का एकदम ही नहीं है, आइदर एक्सिस को निकाल के आप एस बी आई या फिर टाटा ये सब चूज कर सकते हो, ठीक है, ये these are good अगर एक, एक सेफ स्मॉल कैप के साथ जा, जा, जाना चाहते हो तो। Parag Parikh is very good, you can continue with it. Quant small cap, I am फिलहाल not recommending Quant small cap at all. You can go for either Bandhan और निपॉन और महिंद्रा मानो लाइफ, ये तीन में से आप कोई भी एक चूज कर सकते हो अगर आपको चेंज करना है। अगर आपको क्वांट के साथ ही कंटिन्यू करना है, you can go for it. यार ये, ये खुद का चॉइस पे है, मैं एकदम डेडिकेटेडली मैं इन्फ्लुएंस नहीं कर पाऊंगा किसी को। अगर आपको क्वांट के साथ चूज करना है तो you can go for it. Motilal Oswal defence India, ये है सबसे दिक्कत वाली चीज, क्योंकि डिफेंस अभी पूरा sector, the entire sector is down, is going down. ये कब नीचे जाके रिबाउंड करेगा गॉड नोज। ये एक महीने, एक, एक महीना भी टाइम लग सकता है इसका, दो साल भी टाइम लग सकता है। तो अगर आपको उतना पेशेंस है कि आप दो साल तीन साल तक वेट करते रहो कि डिफेंस कब जाएगा तब मेरा पैसा बनेगा, then you can probably wait. Ideally आपको क्या करना चाहिए, कोई भी सेक्टर है, सेक्टर वन टू सेक्टर टू, तो आपको रोटेट करना है पैसा। ये सेक्टर में अभी पैसा बन चुका है डिफेंस में, अभी आपको पैसा निकालना है डिफेंस से और लगाना है आपको आईटी या फिर एफएमसीजी या फिर फार्मा। तो I pharma FMCG I don't prefer all this sectors, probably you do but I don't. मेरा, मेरे ख्याल से आईटी एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी बनता है अभी अगर आपको रोटेट करना है तो, तो वो देख के आप, आप कर सकते हो। तो आपका मोटा मोटा कौन सा बन गया, एक है आपका फ्लेक्सी कैप फंड, एक है आपका स्मॉल कैप फंड, दो है, फिर एक है आप, आपका दूसरा स्मॉल कैप फंड। तो एक है Safe small cap, low risk small cap fund, ये हो गया high risk small cap fund, ठीक है। और नेक्स्ट हो गया आपका तो एक sectoral fund, one sectoral fund that is IT, ठीक है। आप यहाँ पर ब्लू चिप मेरे ख्याल से निकाल सकते हो, ऑलरेडी आपके पास पराग पारिख का फ्लेक्सी कैप ऑलरेडी है, तो 75% एलोकेशन लार्ज कैप में ही रखता है। तो if you want greater stability in your portfolio you can continue with it, but I will suggest to remove this fund exactly. तो अभी SIP कैलकुलेटर में चलता है, क्योंकि आपका एज 27 है और आप बोल रहे हैं कि टेन टू फिफ्टीन ईयर्स के लिए इन्वेस्टिंग कर, करना चाहते हो। तो मैं, मैं जो SIP में परसेंटेज लिया हूँ बेस्ड ऑन योर थिंग, मैं एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ कि आप, आप अभी चेंज करेंगे। तो ब्लू चिप फंड और फ्लेक्सी कैप फंड और एक्सिस स्मॉल कैप, ये थोड़ा अंडर परफॉर्मेंस चल रहा है इनका, तो यही सब लेके मैं पकड़ा हूँ यहाँ पर 15% आपका एक्सपेक्टेड रेट। तो 10,000 आपका मंथली इन्वेस्टमेंट है, एक्सपेक्टेड रेट है 15%, टाइम पीरियड है 15 ईयर्स जैसे आपने बताया। इन्वेस्टेड अमाउंट है 18 लैक्स और करीब करीबन आफ्टर 15 ईयर्स 67, 68 लैक्स का आपका पैसा बन जाएगा। यहीं पर अगर आप कुछ फॉलो करते हैं, मैं, मैं जो सजेस्ट किया हूँ चेंजेस, तो आराम से आपको 17% मिनिमम 18% मिल सकता है, मिनिमम 17% मिल जाएगा। यहीं पर आपका सेम अमाउंट इन्वेस्टेड था, वहाँ पर 67 लाख का टो, टोटल वैल्यू बनता है और यहाँ पर करीबन 83 लाख का टोटल वैल्यू बन रहा है। तो देख लीजिए आपको क्या करना है, अगर अगर आपको चेंज वगैरह करना है तो कर सकते हैं। और all the best for your investing career. तो अभी लास्ट में बात कर लेते हैं मेरे दूसरे portfolio के बारे में। क्वांट स्मॉल कैप, वही देखिए कि अच्छा डाउन साइड प्रोटेक्शन दिखा है, इसलिए 0.29% ही डाउन हुआ है। 50% एक्सआर अभी नीचे आके 50 पे रुका है, ये 881 का वन डे लॉस है, टोटल प्रॉफिट है 76,000। Nippon India mid cap 46% है, तो ये भी काफ़ी नीचे आया, लेकिन less than the less compare to the mid cap index. तो मिड कैप इंडेक्स 0.28% डाउन था, ये 0.2%। 424 रुपीज़ का वन डे लॉस है, टोटल प्रॉफिट है 50,000। मोतीलाल ओसवाल लार्जर मिड का भी ये तो हमेशा ही उल्टा जाता है, तो 57% एक्सआर है, 0.17 का प्रॉफिट हुआ है इसमें, तो 221 रुपीज़ का one day profit, total profit है 36,000। अच्छा, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कि इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इन्वेस्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर वो ऑलरेडी मैं रिडीम कर चुका था 2-3 दिन पहले, और वो रिडीम कंप्लीशन हो चुका है प्रोसेसिंग, तो ये मेरे बैंक अकाउंट में आ चुका है। तो मेरा portfolio अभी साइज 10 लैक्स नहीं है, 10 लैक्स के नीचे काफ़ी आ चुका है। तो मैं दिखाऊंगा कितना portfolio का साइज है अभी। H D F C mid cap है 45%, 0.48% डाउन हुआ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है compare to the mid cap index. 865 rupees का वन डे लॉस है, टोटल प्रॉफिट है 42,000 रुपीज़। टोटल का बात करते हैं, यहाँ पे देखिए करंट वैल्यू है अभी 8,23,000, जबकि एक टाइम पे था 10 लाख प्लस। तो 1,90,000 मैं ऑलरेडी रिडीम कर चुका हूँ यहाँ से। और मेरा वन डे रिटर्न है 1949 और एक्सआर है 43%। टोटल रिटर्न है टू लाख फोर थाउजेंड। तो काफ़ी ऑल टाइम हाई से ये काफ़ी नीचे आ चुका है। इन्वेस्टेड वैल्यू भी देखिए सिक्स लाख एटीन थाउजेंड है। पोर्टी-, portfolio एनालिस्ट में दिखाता हूँ यहाँ पर, तो आप लोगों को पता लगेगा। ये देखिए टू लाख इलेवन से डायरेक्टली यहाँ पे नी-, नीचे आ चुका है। तो इन्वेस्टेड वैल्यू मेरा काफ़ी नीचे आ चुका है due to the redemption of Invesco infrastructure fund. अभी एक टाइम पे हाईएस्ट था two lakh eleven thousand three hundred four on fourth of September, अभी वैल्यू होकर रखा है टू लाख फोर थाउजेंड। तो सात हज़ार आठ हज़ार रुपये का अभी लॉस में चल रहा हूँ from the all time high. तो वीडियो यहीं पर एंड करते हैं गाइस, पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और कोई भी सवाल है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching, have a very good day.